नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. हनुमान जी को लाल रंग अति प्रिय है और मंगलवार के दिन हनुमान जी की पूजा करने का विधान है। तो जब आप मंगलवार के दिन लाल पुष्प से कुछ खास प्रयोग करते हैं तो उसके फल भी आपको क्विक मिलते हैं। वैसे तो आज हम बात करेंगे गुलाब की पंखुड़ी की। लाल गुलाब आपके घर के आसपास कहीं हो तो बहुत अच्छी बात, एक गुलाब ले आइएगा मंगलवार के दिन। गुलाब में बहुत सारी पंखुड़ी होती है, आप पंखुड़ियों को तोड़कर अलग करके भी इसका प्रयोग कर सकते हैं और पूरा गुलाब का भी प्रयोग कर सकते हैं। देखिए, गुलाब के प्रयोग से एक तो तांत्रिक क्रियाओं से बचे रहते हैं, हनुमान जी प्रसन्न होते हैं, जीवन में धन की बरकत होती है, नौकरी रोजगार की समस्या समाप्त होती है और शत्रु भी शांत हो जाते हैं। तो गुलाब के फूल का टोटका आप किसी भी मंगलवार के दिन कर सकते हैं। चलिए जानते हैं। सबसे पहले तो गुलाब के जो पुष्प होते हैं ना, वो आपके मन को शांत रखते हैं, मन को पवित्र रखते हैं। और सा, साथ ही साथ गुलाब के फूलों के टोटके ऐसे होते हैं जो आपको हर हाल में लाभ देते हैं। अगर लंबे समय से मनोकामना पूर्ति ना हो पा रही हो, तब मंगलवार के दिन हनुमान जी को ग्यारह गुलाब की पंखुड़ी अर्पित करें। लगातार कुछ दिनों तक हर मंगलवार को गुलाब की पंखुड़ी ग्यारह की संख्या में हनुमान जी को अर्पित करें। आप देखिएगा, आपकी मनोकामना जो लंबे समय से अधूरी थी वो पूरी हो जाएगी। हर व्यक्ति चाहता है जीवन में बहुत पैसा है, खूब पैसा, धन, मान, सम्मान, गाड़ी, बंगला, सब कुछ। तो इसके लिए आप चाहते हैं, देखिए भाग्य में आपके भी है, क्योंकि हर किसी का भाग्य कमजोर नहीं होता, समय का पहचानना होता है, समय का फायदा उठाना होता है। तो अचानक से आप चाहते हैं कि जीवन में धन मिलता रहे, तब क्या करेंगे? तब मंगलवार की शाम गुलाब के पुष्प में एक कपूर का टुकड़ा रख दें, अब उसको जला दें। कपूर के जल जाने के बाद जो गुलाब बच गया उसको देवी माँ के चरणों में रख दें। अब ये देवी माँ कौन होंगी? माँ लक्ष्मी, माँ सरस्वती, माँ पार्वती, माँ दुर्गा। कोशिश करें माँ दुर्गा या माँ पार्वती के सामने रखने की। अब आप सोचेंगे जला हुआ गुलाब, जला हुआ गुलाब नहीं, ये एक टोटका है। इससे माता रानी धन की मुश्किलें दूर करती हैं और धन के मार्ग में जो बाधाएं हैं उसको समाप्त करती हैं। क्योंकि माता रानी की कृपा हो जाए तो व्यक्ति बहुत जल्दी तरक्की करता है, दुश्मनों से आगे निकलता है। कई बार क्या होता है, बरकत रुक जाती है, आप परेशान हैं, आपको लगता है कि जैसे आप हार रहे हैं, कुछ है ही नहीं जीवन में।
तब क्या करेंगे? तब एक छोटा सा काम करें। आप एक लाल रंग का कपड़ा ले लें, उसमें लाल गुलाब रख लें और एक चुटकी उसके ऊपर रोली या लाल चंदन डाल दें, ले जाकर हनुमान जी के मंदिर में रख दें और वहीं पर बैठ कर हनुमान चालीसा पढ़ लें। हनुमान जी से प्रार्थना करें, उनके चरणों का सिंदूर थोड़ा सा इस कपड़े पर लगा दें और फिर लाकर अपने दुकान के तिजोरी में या गले में रख दें। बरकत होने लगेगी, ग्राहक आने लगेंगे, पैसे बचने लगेंगे, जमने लगेंगे। कई बार बीमारियां पीछा नहीं छोड़ती। घर में कभी बच्चे बीमार, कभी बड़े बीमार, कभी सास ससुर बीमार, माता पिता बीमार, भाई बहन बीमार, आप परेशान हैं। अकेले भला आप क्या क्या करें। अगर घर के किसी सदस्य के स्वास्थ्य में लगातार परेशानी हो, आपको लगता है किसी ने कुछ कर दिया है, तब एक छोटा सा काम करें। आपको चाहिए होगा गुलाब का एक पुष्प, एक पान का पत्ता। पान का पत्ता से डंठल नहीं हटाना है, डंठल लगे रहने दीजिएगा, टूटा फूटा हुआ ना हो इस बात का ध्यान रखिएगा। अब पान के पत्ते पर गुलाब का पुष्प रखें। मीठी वस्तु में बतासे रख सकते हैं या मिश्री भी रख सकते हैं। अब इसको लेकर 31 बार, 31 बार, जो व्यक्ति बीमार हैं उनके ऊपर से उल्टा उतारें। आप चाहें तो सर के पास से घुमा सकते हैं और चौराहे पर जाकर इसको रख दें, बिना पीछे मुड़े घर आ जाए, उनका स्वास्थ्य जल्दी ठीक हो जाएगा। अब कर्जों से परेशान हैं तब एक छोटा सा काम कीजिए, क्योंकि कर्ज ऐसी समस्या है ना, वो आपको आगे ही बढ़ने नहीं देता, आपके पैरों में बेड़ियां डाल देता है। तो आपको एक छोटा सा काम करना है कर्जों की समस्या से बाहर निकलने के लिए। क्या करेंगे? देखिए, सबसे पहली बात तो कर्ज की मुश्किल हो तो आपको 5 गुलाब चाहिए। अब एक सफ़ेद कपड़ा ले लें, छोटा सा कपड़ा लें, ज़्यादा बड़ा नहीं लेना होगा, रुमाल इतना बड़ा ले लें। अब आप इस पर गुलाब के 4 पुष्प चारों कोनों में बांध दें रुमाल में। पांचवा जो है उसको बीच में रखकर गांठ लगा दें रुमाल में ही, याद रखिए चारों कोनों में 4, एक बीच में। अब इसे ले जाकर किसी बहती हुई नदी में प्रवाहित कर दें, ऋण मुक्ति हो जाएगी। प्रार्थना करें कि जैसे ये गुलाब बह रहा है, मेरे जीवन की जो परेशानियां हैं, गांठें हैं, भाग्य में जो अवरोध है, जो किस्मत के ताले बंद हैं, वो भी इसके साथ बह जाए और घर आ जाइए। आप देखिएगा धीरे धीरे आप कर्ज से मुक्त हो जाएंगे और फिर आपका सब कुछ बेहतर होने लगेगा। पान का जो पत्ता होता है, जो गुलाब का पंखुड़ी होता है, इसका प्रयोग व्यक्ति के जीवन की हर बाधाओं को समाप्त कर देता है।
कई बार क्या होता है, बहुत सारे काम आपके अटक जाते हैं, बनने, बनते ही नहीं। आपको लगता है जैसे यहाँ पर आपका भाग्य साथ देना बंद कर चुका है। आप चाहते हैं कि आपके रुके हुए काम बनने लगेंगे, आप चाहेंगे तो ये प्रयोग कर लें। देखिए, आपको लाल गुलाब का प्रयोग मंगलवार को के दिन करना है। अगर आप मंगलवार के दिन नहीं कर सकते हैं तो किसी भी पूर्णिमा के दिन कर लीजिएगा। आपको चाहिए होगा तीन गुलाब की पंखुड़ी या तीन गुलाब ले लें, तीन बेला या चमेली के पुष्प ले लें। अब इसको स्नान वगैरह करके किसी भी चलते हुए पानी में, बहते हुए पानी में जाकर प्रवाहित कर दें। पांच मंगलवार करें। जितने भी रुके हुए काम है, आपके घर में शुभ कार्य नहीं हो रहे, मंगल मांगलिक कार्य नहीं हो रहे, शादी विवाह नहीं हो पा रहा, नौकरी व्यापार नहीं चल रहा है, जो भी कार्य आपके अवरोध हैं वो एक बार फिर से चलने लगेंगे। तो ये सिंपल सा प्रयोग है, पर इसके फल मिलेंगे। और मंगलवार के दिन अगर देवी माँ, माता रानी को, जो माँ दुर्गा है, जो माँ पार्वती है, पान के पत्ते पर गुलाब की सात पंखुड़ी रखकर देवी माँ को अर्पित करें तो धन लाभ के योग बनने लगते हैं। याद रखिए, पान के पत्ते पर गुलाब की सात पंखुड़ी अर्पित करें तो धन लाभ के योग बनने लगते हैं। ये प्रयोग आप मंगलवार के दिन के मंगलवार के दिन कीजिए। और जो माँ लक्ष्मी है ना, गुलाब के पुष्प पर एक बूंद दूध लगाकर अगर माँ लक्ष्मी को आप अर्पित करें तो आपके जीवन में धन की मुश्किलें कभी नहीं आएगी, कभी नहीं। और ना ही जीवन में कभी ऐसा मोड़ आएगा कि आपके पास धन नहीं है, आपको आवश्यकता है। तो गुलाब की पंखुड़ी पर थोड़ा सा दूध लगाकर। अब घर में कई बार होता है बच्चे बीमार पड़ते हैं, फटाफट फटाफट बीमार पड़ते हैं, तब आपको एक छोटा सा काम करना है, गुलाब के पंखुड़ी ले लें, उस पर थोड़ी सी मिश्री या गुड़ रख लें और बच्चे के ऊपर से वार लें। आप चाहें तो उसमें एक लौंग भी रख सकते हैं और ले जाकर किसी मंदिर में रख दें। आपका बच्चा जल्दी स्वस्थ हो जाएगा, खेलते कूदने लगेगा और जीवन की परेशानियां समाप्त हो जाएगी। तो गुलाब के पुष्प सिर्फ दिखते ही खूबसूरत नहीं है, इसके बहुत सारे प्रयोग होते हैं जो आपके जीवन की मुश्किलों को भी दूर करते हैं। हम आपसे विदा लेते हैं।